आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSSSC OTR के बारे में। यहाँ पे एक बड़ी अपडेट की गई है। जो आपका फार्म था OTR का, इसमें कई सारे बदलाव किए गए हैं आयोग के द्वारा। हालांकि सबसे बड़ी खबर यह है कि इसके लिए कोई नोटिस नहीं है, तो अगर आप खुद जा कर के चेक करेंगे तभी आप जान पाएंगे। अगर अभी तक आपने अपना फार्म सबमिट कर दिया है तब भी आपको देखने की ज़रूरत पड़ेगी। इससे पहले UPSSSC की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए इस ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स पे मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। उसके बाद बेल आइकन दबाएं, उसमें ऑल सेलेक्ट करें, इसी तरह की बेहतरीन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। देखिए हम आ गए हैं अपनी वेबसाइट पे, जिसका डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हम चलते हैं अपने OTR पे। तो यहाँ पे देखिए हम आ गए हैं OTR पे और हमने अपने आप को लॉगिन कर लिया है। यहाँ पे जो सबसे बड़ा परिवर्तन किया गया है ये आपको देखने को मिलेगा एक्सपीरियंस डिटेल्स वाले में। देखिए हमने ये फार्म भरने के बाद ही आपको बता दिया था कि अगर आपको कहीं पर भी कोई गड़बड़ी हो रही है तो रुकिए, उसे गलती मत भरिए। कई सारे यूट्यूब चैनलों पे बताया गया कि यहाँ पे सेल्फ भर के, यहाँ जीरो जीरो भर करके, यहाँ जीरो जीरो भर करके आप इसे सबमिट करिए, जो कि सही नहीं था। तो अब आयोग ने एक्सपीरियंस डिटेल जो कि पहले ज़रूरी था, अब इसे ऑप्शनल कर दिया है। मतलब अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो भरिए, नहीं है तो छोड़ दीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सपीरियंस डिटेल्स इफ़ एनी, यदि आपके पास कोई अनुभव प्रमाण पत्र है तो उसका विवरण अंकित करें, अन्यथा रिक्त छोड़ दें, यह अनिवार्य नहीं है। तो पहला अपडेट तो ये किया गया है इस फार्म में। तो अगर आप भर चुके हैं जीरो जीरो तो आप चाहें तो उसे चेंज भी कर दीजिए, उसे अब खाली छोड़ दीजिए। इसके बाद अगर आप आ जाएंगे आगे यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट वाले में, तो अपलोड डॉक्यूमेंट में आप देखिए कि आ, यहाँ पे एड्रेस रिलेटेड प्रूफ में दिक्कत आ रही थी। जैसे कि जब हम एड्रेस रिलेटेड डॉक्यूमेंट में जाते थे तो यहाँ पे कुछ ओपन नहीं हो रहा था। तो यहाँ पे देखिए अब एड्रेस प्रूफ में सब कुछ ओपन हो रहा है। यहाँ पे आप आसानी से आधार कार्ड को अपडेट कर पाएंगे। एक्सपीरियंस अगर आपका है तो डालिए, नहीं तो आप छोड़ सकते हैं। दूसरा चेंजेस ये किया गया है कि जहाँ पे ये प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन था उसमें जो बीटेक वाले कैंडिडेट थे उनका सिविल और मैकेनिकल ही था, लेकिन अब बीटेक वालों में आप देखेंगे कि हमने ग्रेजुएशन में इंजीनियरिंग, इसके अलावा देखिए मेडिकल, फार्मेसी, मैनेजमेंट सब कोर्स आ चुका है। यहाँ पे बीटेक हमने चुना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि civil, computer, IT, mechanical, computer science, ये सारे ट्रेड आ चुके हैं। तो अभी तक आपको केवल सिविल और मैकेनिकल दिख रहा था, अब आपका सारा ट्रेड आ चुका है। तो आपको गलती भरने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से आप अपना सही वाला ट्रेड ही चुनिए। इसके अलावा वोकेशनल वाले में भी प्रॉब्लम आ रही थी आईटीआई वालों को, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि इसे भी शायद सही कर दिया गया है। यहाँ पे देखिए इंजीनियरिंग है और टीचिंग है, तो इंजीनियरिंग में हम जाते हैं तो यहाँ पर अभी थोड़ी बहुत गड़बड़ी है। तो अगर आप वोकेशनल में हैं, मतलब कि आईटीआई और डिप्लोमा है, तो आप थोड़ा सा रुक सकते हैं। आयोग इस फार्म में सुधार कर रहा है। अगर आपका कोई भी दिक्कत है तो आयोग से संपर्क करें और संपर्क करने के लिए आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना होगा या फिर डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उसे देख करके आप अपनी बात आयोग तक पहुंचा सकते हैं। जिनके फार्म में कोई गड़बड़ी हुई है ज़रूर आयोग से संपर्क करें। इसके लिए आपको डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करने के साथ अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। Thank you.